जय हिंद दोस्तों, मैं स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube चैनल एग्जाम की तैयारी पे। जैसा कि आप सभी लोग को पता है कि हमारे YouTube चैनल के माध्यम से आप सभी लोग को इंडियन आर्मी की तैयारी करवाई जाती है। यदि आपका कोई भी दोस्त आपके साथ इंडियन आर्मी की तैयारी करता है तो ये वीडियो उसको ज़रूर फॉरवर्ड करें ताकि उसकी भी तैयारी काफ़ी ज़्यादा अच्छे से हो पाए और आप सभी लोग अपना एग्ज़ाम क्रैक कर पाएँ। तो दोस्तों इसमें दो भाग हैं, पहला भाग है सामान्य ज्ञान से और दूसरा भाग है सामान्य ज्ञान से। दोस्तों आंसर काफ़ी ज़्यादा अच्छे लेवल के हैं, तो आप लोग क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ें और कमेंट बॉक्स में जाके राइट आंसर टिक करें ताकि आपकी तैयारी काफ़ी ज़्यादा बेटर हो। और जो आपका साथी पहली बार यूट्यूब चैनल पे हमारे आ रहा है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। चलिए चलते हैं अपने प्रश्न की ओर, जानते हैं कि हमारा प्रश्न क्या है। तो दोस्तों आज का हमारा पहला प्रश्न है, प्रश्न है कि रूस की क्रांति की शुरुआत किस वर्ष हुई थी। ठीक है, रूसी क्रांति की शुरुआत किस वर्ष हुई थी। चार ऑप्शन दे दिए गए हैं आपको, इन चार ऑप्शन में से एक राइट आंसर है, आपको राइट आंसर पर क्लिक करके तुरंत आगे बढ़ जाना है। तो ठीक है, रूसी क्रांति शुरू हुई थी 1917 ईस्वी में। ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। आप तुरंत आंसर कमेंट करके आगे बढ़ जाएंगे। ठीक, चलिए चलते हैं। तो दोस्तों अगला प्रश्न है कि चीनी क्रांति का नायक कौन था। हाँ दोस्तों, चीन में एक क्रांति हुई थी तो उसी को कहा जाता है चीनी क्रांति। तो जो इसको लीड कर रहे थे, यानी जो इसके मेन लीडर थे वो कौन थे। ठीक है, चार ऑप्शन दे दिए गए आपको, इसी में से एक राइट आंसर है। आपको यदि आंसर आता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं आता है तो हम आपको बताते हैं कि जिसका राइट आंसर होगा दोस्तों, आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, आप क्वेश्चन को इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, आपको क्वेश्चन को नोट करते रहिए पेन या पेपर से जो क्वेश्चन आपसे नहीं बन पा रहे हैं। ठीक है, चलिए चलते हैं अपने अगले प्रश्न को जानते हैं कि अगला प्रश्न क्या है। अगला प्रश्न दोस्तों, यूरोप का मरीज किसे कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों, आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, तुर्की को यूरोप का मरीज कहा जाता है। आपको बता दें कि यूरोप का एक देश है तुर्की, ठीक है, इसे कहा जाता है यूरोप का मरीज। ठीक, चलिए चलते हैं अपने अगले। तो दोस्तों हमारा अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस व्यक्ति ने एक राष्ट्र और एक नेता का नारा दिया था, यानी वन नेशन वन लीडर का नारा किस नेता ने दिया था, यानी किस व्यक्ति ने इनमें से दिया था। ऑप्शन आपके सामने है दोस्तों, आपको यदि राइट आंसर आता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं आता है तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों, आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, हिटलर ने नारा दिया था वन नेशन वन लीडर, यानी एक राष्ट्र और एक नेता। चलिए चलते हैं अपने अगले प्रश्न को जानते हैं कि अगला प्रश्न क्या था। अगला प्रश्न दोस्तों कि त्रिगुट का निर्माण निम्न में से किस देश ने करवाया था। ठीक है, यदि इसका आपको राइट आंसर पता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं पता है तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों, आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, याद रखिए त्रिगुट का निर्माण जो है उन्होंने करवाया। त्रिगुट का निर्माण इटली, ऑस्ट्रिया, जर्मनी, ठीक है, ये तीनों देश मिलकर करवाए थे। ठीक है, त्रिगुट, ठीक है, याद रखिएगा त्रिगुट यानी कि तीन देशों का एक गुट। यह ऑस्ट्रेलिया नहीं है दोस्तों, ऑस्ट्रिया है। ठीक है, चलिए चलते हैं अपने अगले प्रश्न को जानते हैं कि हमारा अगला प्रश्न क्या था। अगला प्रश्न है कि निम्न में से वो कौन सा देश मित्र राष्ट्र में शामिल था। ठीक है, तो आपकी जानकारी के बता दें दोस्तों कि इंग्लैंड, जापान, ये दोनों देश मित्र राज्य में शामिल थे।
तो जो हमारा अगला नंबर है, अगला नंबर है अमेरिका, ठीक है दोस्तों, अमेरिका भी मित्र देश में संबंधित था, इसीलिए इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, ये सभी, ठीक है। अगला प्रश्न दोस्तों काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये प्रश्न आर्मी के एग्जाम में तीन चार बार पूछा गया है, ठीक है, तो इसीलिए इस प्रश्न को आप काफी ज्यादा गौर से देखिएगा। पूछा है कि फ्रांस की क्रांति की शुरुआत किस वर्ष में हुई थी, ठीक है, तो फ्रांस की क्रांति की शुरुआत दोस्तों 1789 ईस्वी में फ्रांसीसी क्रांति हुई थी, यानी फ्रांस की क्रांति हुई थी, यानी option number C, option number B, sorry option number B आप राइट करके तुरंत आगे बढ़ जाएंगे, ठीक है दोस्तों। चल चलते हैं अपने अगले प्रश्न को जानते हैं कि मेरा अगला प्रश्न क्या है। तो अगला प्रश्न दोस्तों कि जर्मनी के एकीकरण हेतु, एकीकरण यानी एक जुटाव हेतु, ठीक है, जोड़ने हेतु, ठीक है, सभी राज्यों को जोड़ने के हेतु, एकीकरण हेतु बिस्मार्क ने किस नीति का अनुसरण किया था, ठीक है, तो जिसका राइट आंसर होगा दोस्तों, आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, लौह और रक्त की नीति, ठीक है, लोहा और खून की नीति का अनुस्मरण किया था। चलिए चलते हैं अपने अगला प्रश्न को जानते हैं कि हमारा अगला प्रश्न क्या है। तो अगला प्रश्न है कि किस वेद को भारतीय संगीत का मूल कहा जाता है, ठीक है, आप सभी लोग को पता है कि हमारे कितने वेद हैं, तो उनमें से पूछा है कि किस वेद को भारतीय संगीत का मूल यानी आधार कहा जाता है, ठीक है। तो यदि आपको राइट आंसर पता है तो आप कमेंट बॉक्स में जाके तुरंत लिखिए, यदि आपको नहीं पता है तो आप इस क्वेश्चन को अपने पेपर पे लिख लीजिए कि भारतीय संगीत का मूल ऑप्शन नंबर डी यानी सामवेद को कहा जाता है, ठीक है। चलिए चलते हैं अपने अगले प्रश्न को जानते हैं कि हमारा अगला प्रश्न क्या है। तो हमारा अगला प्रश्न काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, काफी आप ध्यान से पढ़िए, ठीक है, और इस क्वेश्चन को भी कहीं आप रीड लीजिए यानी राइट कर लीजिए, लिख लीजिए। प्रश्न दोस्तों कि महात्मा बुद्ध ने किस स्थान पर महापरिनिर्वाण प्राप्त किया था, ठीक है, तो जो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों, आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, कुशीनगर में महात्मा बुद्ध ने महापरिनिर्वाण किया था, ठीक है। चलिए चलते हैं अपने अगले प्रश्न को जानते हैं कि हमारा अगला प्रश्न क्या है। तो अगला प्रश्न भी दोस्तों काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट पूछा है कि भगवान बुद्ध अपना पहला उपदेश कहाँ दिए थे, ठीक है। चार ऑप्शन है बौद्ध गया, कुशी, श्रीवती और सारनाथ। तो जिसका राइट आंसर होगा दोस्तों, आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, सारनाथ में महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश दिया था। ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी दोस्तों आप अपने पेपर पे कहीं लिख लीजिए, ठीक है। तो दोस्तों हमारा अगला प्रश्न है कि महात्मा बुद्ध का जन्म कहाँ पर हुआ था, ठीक है, महात्मा बुद्ध का जो जन्म है वो कहाँ पे हुआ था। तो आपको चार ऑप्शन दे दिए गए हैं, लुम्बिनी, श्रीनिवास और कुशीनगर और सारनाथ। तो पूछा इन चारों जगहों में से महा महाबुद्ध जी का जो जन्म हुआ था वो कहाँ पर हुआ था, ठीक है। तो इसका राइट आंसर जो होगा दोस्तों, आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, लुम्बिनी में हुआ था, ठीक है। चल चलते हैं अपने अगले प्रश्न को जानते हैं कि अगला प्रश्न क्या है। तो अगला प्रश्न दोस्तों कि जैन की पहली संगति कहाँ हुई थी, ठीक है, जैन धर्म की जो पहली संगति थी, ठीक है, वो कहाँ पर हुई थी। तो चार ऑप्शन दे दिए गए हैं आपको दोस्तों, यदि आपको इसका राइट आंसर आता है तो बहुत अच्छी बात है, अगर यदि आपको नहीं आता है कि जैन धर्म की पहली संगति कहाँ पे हुई थी तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, पाटलिपुत्र में हुई थी जैन धर्म की पहली संगति, ठीक है। चल चलते हैं अगले प्रश्न को जानते हैं कि हमारा अगला तो दोस्तों अगला प्रश्न काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये भी प्रश्न आर्मी के एग्जाम में दो से तीन बार पूछा गया है, तो आप समझ सकते हैं कि प्रश्न कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यदि आप हमारे वीडियो को रेगुलर फॉलो करते हैं, रेगुलर देखते हैं, तो आपको इसका राइट आंसर पता होना चाहिए। आइए जानते हैं कि इसका जो राइट आंसर होगा क्या होगा। प्रश्न है कि सांची का स्तूप किसने बनवाया था, ठीक है। तो जो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों, आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, अशोक ने बनवाया था, ठीक है। सम्राट अशोक ने सांची का स्तूप बनवाया था। ये कहाँ पे स्थित है दोस्तों? तो ये मध्य प्रदेश यानी कि एमपी में स्थित है, ठीक। चलिए चलते हैं अपने अगले प्रश्न को जानते हैं कि अगला प्रश्न क्या है। तो अगला प्रश्न दोस्तों कि भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? नेपोलियन के बारे में दोस्तों कौन नहीं जानता आज के दिन में, ठीक है। तो पूछा है कि भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है, तो जिसका राइट आंसर होगा दोस्तों, आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा जाता है। तो दोस्तों अगला प्रश्न है कि हड़प्पा नगर की खोज किसने की थी? तो यदि आपको इसका राइट आंसर पता है दोस्तों, चारों ऑप्शन में से एक राइट आंसर है, आपको क्लिक करके बताना है कि कौन सा ऑप्शन राइट है। यदि आपको पता है तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर जाके लिखें कि सर हमको इसका राइट आंसर पता है। यदि आपको नहीं पता है तो हम बताते हैं आपको कि इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों, आंसर होगा option number B, Dayaram Sahni ji इसका राइट आंसर होगा। ये दोस्तों काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न बन जाता है आर्मी के एग्जाम के लिए, तो इसीलिए हमें थोड़ी सी जानकारी जानना काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है दयाराम साहनी जी के बारे में। तो सबसे पहले जानते हैं कि इनका जन्म कब हुआ था। दोस्तों इनका जन्म 16 दिसंबर, ठीक है, लिखिए आप कहीं पे, 16 दिसंबर 1879 ईस्वी में हुआ था, ठीक है। इसको आप लिख लीजिए दयाराम साहनी जी का, जिन्होंने हड़प्पा नगर की खोज की थी। दोस्तों यहाँ पे खोज कहना गलत होगा, ये खुदाई का नेतृत्व कर रहे थे, ठीक है। हड़प्पा जब नगर खोदा जा रहा था तो उसका नेतृत्व कर रहे थे, इसीलिए इन्हें खोजकर्ता माना जाता है। ये दोस्तों मछुआरे समाज थे, ठीक, मछुआरे समाज से बिलोंग करते थे, ठीक है। अब ये जानते हैं कि इन्होंने खोज की कब थी, तो इन्होंने खोज दोस्तों 1921 से 1922 में इसकी खोज की थी, ठीक है। तो इतनी जानकारी काफ़ी है दयाराम साहनी जी के लिए। यदि दोस्तों आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है। तो अगला प्रश्न दोस्तों कि विश्व के नवजागरण की शुरुआत किस देश ने की थी? तो पहला ऑप्शन है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए इटली, दूसरा ऑप्शन है ब्रिटेन, तीसरा ऑप्शन है फ्रांस और चौथा ऑप्शन है जर्मनी, ठीक है। तो नव जागरण की शुरुआत ऑप्शन नंबर ए इटली ने की थी। तो चलते अपने अगले प्रश्न को जानते हैं कि अगला प्रश्न क्या है। तो दोस्तों ये प्रश्न दो आपसे पूछे गए हैं, ये दोस्तों काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है। इंपॉर्टेंट क्या है दोस्तों, आपको ये प्रश्न आना ही चाहिए यदि आप इंडियन आर्मी में ज्वाइन करना चाहते हो तो, ठीक है। ये प्रश्न आपके लिए ही पूछा गया है कि तुम हमें खून दो हम तुम्हें आज़ादी देंगे, ये नारा किसने दिया था? चार ऑप्शन है, ठीक है, सुभाष चंद्र बोस, महात्मा गांधी सरकार और श्यामलाल गुप्ता, ठीक है। तो इसका राइट आंसर आपको हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताना दोस्तों कि इसकी नारा किसने दिया था? तुम हमें खून दो हम तुम्हें आज़ादी देंगे का। ठीक है, हमारा अगला क्वेश्चन जो आपके लिए दोस्तों क्वेश्चन है कि करो या मरो का नारा किसने दिया था? चार ऑप्शन है आपको दोस्तों, मोतीलाल नेहरू, महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू या ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं दिया था। ठीक है, तो करो या मरो का नारा जिसने दिया था, आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर जाके लिखेंगी कि करो या मरो का नारा option number B Mahatma Gandhi ji ने दिया था। इसका आंसर तो हम आपको बता दिए कि करो या मरो का नारा महात्मा गांधी जी ने दिया था, पर जो इसका ऊपर वाला है दोस्तों, तुम हमें खून दो हम तुम्हें आज़ादी देंगे, ये नारा किसने दिया था, इसका कमेंट बॉक्स में आप जरूर जाके लिखिएगा। ठीक है, I really appreciate your time और इस वीडियो को जरूर लाइक करिएगा।